होता ते आता जबड़ पास 8000 कोचला आए आणि डाइरेक्टर हेल्थ आणि आपला जे हेल्थ ब्यूरो आए क्यांचे असेस्मेंट प्रमाडे ज़र वीकली ग्रोथ रेट हीच वहली तर आपला पुढिल दोन दिवसात आजे आपला प्रतिदीवस नवीन केसेस चाहे तो 9000 क्रोस होना रहा है या एक अंदरित पार्श भूमी मदे पुने मदे काई विशेश आपन करू शक्तो आपली स्ट्रेटेजी काई आए याचे अनुशंगाने डीटेल चर्चा जाली नोनी कॉर्पोरेशन या मदे माइक्रो प्लानिंग करून खुब मेहनत करता है आनि तसे अपला जे टेस्टिंग जाली एक आले काली उसाथ 31,000 टेस्ट जाले आए तापले निशित रित्या जेवड़े जास्ट होता ते वड़े जास्त आपले ला केसेज ही आड़लत आहे तो आनि या मदे कारेकारण संबंध आहे कही भागा मदे फोकस करूना माला टेस्टिंग अजुन बाढ़वाई सी आहे परन्तु दर दिवस ये नारा जे पॉजटिव रुगणा आहे तानि पॉजटिव टीचा प्रमाड आहे तो निशित रित्या चिंता चाहिक विशाय आहे याचे अनुशंगा ने बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर वर भर देने आपली आरूग इसुविधा बल्कट करने ऑक्सिजनेटेट बेट्स, आईस्यू बेट्स आनि वेंटिलेटर्स याँची संख्या मदे सतत वाढ़ करने हां एक आवश्यक स्ट्रेटजी आहे आनि महनच काल आर्मी सोबत माजी समन्वे सबाज हाली है आनि संध्याकाडी सरो प्राइवेट प्राइवेट हॉस्पिटल जे मेजर प्राइवेट हॉस्पिटल साहे त्यांचे सोबत सुधा समन्वे सबाज हाली आनि क्याचे अनुशंगा ने हॉस्पिटल बेट्स आपन वाढवतिया है साधान तर पांच तारखी परेंत आमचा सध्या अनुमान असा है कि लास्ट य अनुशंगा ने होती खासगी आनि शाष की दोनी मिड़न ती हायस्ट वैड अविलिबिलिटी पांच एप्रेल परेंत आपन गाटना रहे आनि जर केसलोड असिच वाढ़त राहिला तर नेशी तरित्या काही हस्पिटल साला कंप्लीट आप लेला कोवीड हस्पिटल अर शंभा टक्तितो हस्पिटल कोवीड हस्पिटल मनुनाच डिकलेयर करावा लागेल ही सुधा पाड़ी यह उशकते हैं दोनी जंबो फेसलिटीज बानेर ची आपनी डेडिकेटड कोवीड फेसलिटी ऑटो क्लस्टर ची डेडिकेटड कोवीड फेसलिटी बाल ग्राम ची फ त्याचा कारण तो साहे कि सिटी एरिया ची जे हॉस्पिटल साहे कि माँ जंबो फेसलिटी आहे कॉर्परेशन जे फेसलिटीज आहे त्या मदे ग्राम वीड भागा ची ही रुग्ण मोठा प्रमाणा वर आता एडमिट होता है ताने किमबवना इतर जे लहां तु नगर न प्रमाण वाडला आनि 15 टक्ते पेक्षा जास्त गेला है अजुन तीथून मोठा प्रमाणा वर पेशन्स कुनेला येनिजी सुर्वात जाली नाई परन्तु माच्या वर्षी सारका या वर्षी सुद्धा जर पेशन्सी हावक किते सुरू जाली तर निशित्रित्या आपल आनि त्याना जे महत्युपूर्ण आरोग युनेट्स आहे त्यान सा दाई तो आमें देना रहा है आनि त्यामधे हस्पिटलाइजेशन, डिस्चार्ज, कुनते दर्जे से पेशन्टला कुनते दर्जे सा बेड उपलब्द करून देनियात आलेला है, बिलिंग गशे होता ते वरिष्ट दिकारी आहे ते नियंद्रण ठे होती है, एक अंदरीत कोविड मैनेजमेंट मदे एक अनिवार आनि अत्यंत महत्युपून धटक मनून वैक्सिनेशन चा जे प्रोसेस आहे तो सुधा समोर आलेला है, आनि मलाहा नमुत करायला आपला समोर चांगला बाठत अनियोजन असा है कि पुढिल दोन दिव सात आपन पंचंतर से अंशी हजार प्रति दिवस परिंत आपन जाओ आनि त्याचे पुढ़े दोन तीन दिव सात बेस्ट ऑन आपला गड़े स्टीडी सपलाई आनि आपली टीम चे कारगिर्दी वर अबलंबू ना है परन्तु आम चा नियोजन आ है कि आमी एक लाख चा आपला लक्षनल खूप साम्यासताथ आनि जे अस्पिटलाइजेशन चा लोड आ है तो निशित रित्या कमी हो तो क्यों वाँ त्या मांसा ची परिसिती डिडिरेट होने ची जे शक्केताय थी सुदा निशित रित्या कमी होते आनि मांसा चा लाइफ सेव कराईला आपला याश मि जे अपली वयस्क पोपुलेशन आ है अमें मिशन हंड्रेट डिज हाच आतला आ है आनि आपला प्रियत्न आसा रहना रहे कि बाई मिड जून किमा त्याचे पेक्षा थोड़ा कही दिवस अगो दरसा कम्प्लीट केला पाईजे आनि याचा उलेक मी याचा मुलेज करता है कारण हाँ एक अंद्रेत कोबिड मैनेजमेंट चा अत्यांत महतकून घटक आहे आता यहाँ जे एक मागिल एक आठोडे भराचा आढ़ावा जालेला है पुने मदे बेड मैनेजमेंट, हॉस्पिटल मैनेजमेंट, कॉंटेक्ट ट्रेसिंग, टेस्टिंग, वेक्सिनेशन हाँ करने वेतरिक्त अजुन काय कराईचा आढ़ाई आणि त्याचा जाचा मुडे कि मान आपला जे संसर्गा है तो त्याला थोड़ा सा आडा बसेल, क्यों आठोड़ा प्रसार जी जे गती आहे ते कमी होईल, याचा साथी काही पाउल आज उचलने चा सामुही पिनड़ाय घेनयात आलाईला है, त्या मदे माननी पालक पंत्री महोदे, तीन ही चार ही मान आणि महापार ही होते, आणि खुब बरेच वेड़ विचार मिमान सा करून, जनतेला कमी ते कमी तरास जाला पाहे जे, मात्र जे सद्या कोविट चे प्रसार ची गती आहे, त्या लाही नियंत्रनात आन्ने मदे यश मिडाला पाहे जे, आणि त्याची अनुशंगा ने प माइक्रो कंटेन्मेंट चे जे पॉलिसी आम ची आहे, त्याला अजुन कड़क गराई साहे, जे सोसाइटी जाहे, फ्लैट साहे, दिथे केसे आढ़र लाहे, तिथे महानगर पाली के ची टीम, ते जास्त सतर्क राहून आनि माइक्रो कंटेन्मेंट जे आहे, ते त्याची करूँन, और पिरियोडिक ते त्यांची स्वताची तपासनी करता है, त्याँना आए, ब्लुड टेस्स करता है, त्याचा साथी आमीं त्याना गाइड करना रहा है, त्याचा रीजन असा है कि बरेच्छे डॉक्टर्स तानी होस्पिटल्स करूण असा फीडबैक मिडा कि अनेकता होम आईसोलेशन मदे असलेला पेशन रह था, जो पेशन पूर्ण तह स्टेबल आए, तो हस्पिटलाइज होतों आनि तो पर इन त्याची परिस्तिती बिगड़ून गे ले लिए असे, तो तसा हून है, मनुन पिरियोडिक तपासनी त्यांची, इस्पेशली गड़ टेस्ट, जेने करूं डी डाइमर आनि बाकी इंडिकेटर्स से आधारा वर ठरोता यहते कि त्याना किती दिवसाथ हस्पिटलाइजेशन ची आवशक्ता पड़ू शकते, त्याचा वर आमें भर देना रहा है, बीजे मेडिकल कॉलेज, जंबो हस्पिटल, आर्मी ह चालू जालेला है, काल एका दिवसाथ पहने तीन चे बेड वाढ़ ले आप उधिया सकाड़ी पर आत अडिश्चे से तीन चे बेड वाढ़ होना रहा है, पुणे महानगर पालिगा ने अत्यांत त्वरित कारवाई करूं साधान दर चार शे मेडिको और पेरा मेडिको स् आइडेंटिफाई करूं आपले जे सबसेंटर साहे तीथे त्या भागा मदे इस्थानिक नागरिक समुह त्याचे वेतरिक्त जनप्रतिनिदी यांचा समावेश करूं आपन तीवर गतीने तो करना रहे बिल चे ऑडिट चे कारवाई आपन याचे अगोदर किला होता माक्षा वर्षी आणि सतक त्याचा तून बरेश चे नागरिकाना खूं मोठा दिलासा मिडा लिला होता राजे सरकार चे धोरण आए आणि जी आ रहे अगस्ट दो नहजार बीस सा तो अजुन लागू आए त्याचे एनेक्सर सी मदे देन्यात अली सूचने प्रमाड़े जी बिल आए त्याचा ओडित आपन पुना शुरू करता है कारण प्राइवेट हस्पिटल्स मदे पुना हस्पिटलाइजेशन चे प्रमाड़ वाड़ आए आणि याचे तक्रार येने चे अगोदर चे आपन प्रोएक्टिवली ही टीम्स आपनी आपनी पुनार गठित क करूं त्याना कामा वर लावत आए सुपर इस्प्रेडर सी टेस्टिंग याचे वर फोकस करने आनि तसे जे मुख्य अस्थापना आए तिथे त्यालोगाना आई तो देने कि त्यानी टैंसा कल्चा जे कामगार वर गाए त्यानसी बेड़ो बेडी आठवडे बर्थ मदे किमान एकदा ही सिफारेशा में strongly करना कि किमान एकदा त्यानी टैंची तपासनी करूं घ्यावी जेडे करूं या सुपर इस्प्रेडर सी अंसा पलूं जे संसरगा है तो पसर नार नाए आनि तसे ते स्वता ही सुरक्षित रहते हैं या दर्मियान असा ही डिसिजन ये नि बंद रहाना रहा है मात्र पार्सल सेवा होम डिलिवरी सर्वेस तिथे चालू रहाना रहा है अर्थात इट्री मदे यहून रेस्ट्रेंट बार मदे यहून आपन जेमन करू शोकत नाए कारां जेवायला बसलान अंतर परेचता त्याचत मुडे अपलाला इंफेक्शन प अला वदी मदे पुढ़िल साथ देवसा साथी बंद रहाना रहा है सरो प्रकार चे धार्मिक स्थर्ड आ है ते सुधा पुढ़िल साथ देवसा साथी कंप्लीट भी बंद रहाना रहा है तसेच पीम पीमल ची जे बस सर्विस है ती ही पुढ़िल साथ देवसा साथी पू त्यांचे कामगाराची साथी व्यवस्था करावी, कामगाराम ना याचा अनुशंगाने त्रास होनार नाए। मिजॉरिटी इंडस्ट्रीज कड़े त्यांचा बस सर्विस वगर आहे आनी माक्षावर्शी आपन पाहिला आहे। सो याचा मुड़े फार काहे त्रास होईला सावाटत नाए। आनी कालावधी फार चोटी आहे अपन साथ दिवसाथ साथ अपन हाँ निड़ाई साध्या घेतला है। जे आठवडी बाजार आहे ते सुद्धा या कालावधी मधे बंदस ना रहे। आणि त्या चे वर्तरिक्त जे महानगरपाली का ची मंडई आहे ताने शॉपस जे अस्ता जिधे भाजी पाला आने बाकी गोष्टी विक्तार। तीथे सामाज़ेक अंतर याचा खात्री केल्यान अंतर महानगरपाली के ची टीम आहे तीथे complete तपास्णी आहे, जे COVID-appropriate behavior आहे, social distancing आहे, hand sanitization आहे, ही सगड़ी बवस्ता महानगरपाली के मारफत करने आती है ना रहे है। आहे हैं आपन त्याला थामबहु शकत नाहे, तो त्यामधे जे निर्भंद होते की 20 पैक्षय जास्त त्यामधे सामावेशित हुउ शकत नाहे तो निर्भंद अजुन लागू आहे। अध्या वश्यक सेवा वगणून बाकी सगडी गोष्टी चा ची संचारबंदी असना रहा है। अध्या वश्यक सेवा वगणून बाकी सेवा वगणून बाकी संचारबंदी असना रहा है। अध्या वगणून बाकी सेवा वगणून बाकी सेवा के सगडी असना रहा है। पूर्ण एक यूनिट मानून आपन जिल्हे साथी नना गेता हो। पूर्ण एक यूनिट मानून आपन जिल्हे साथी नना गेता हो। पूर्ण एक यूनिट मानून जिल्हे साथी नना गेता हो। पूर्ण एक यूनिट मानून जिल्हे साथी नना गेता हो। पूर्ण एक यूनिट मानून जिल्हे साथी नना गेता हो। पूर्ण एक यूनिट मानून जिल्हे साथी नना गेता हो। पूर्ण एक यूनिट मानून जिल्हे साथी नना गेता हो। जिल्हे साथी नना गेता हो। पूर्ण एक यूनिट मानून जिल्हे साथी नना गेता हो। पूर्ण एक यूनिट मानून जिल्हे साथी नना गेता हो। पूर्ण एक यूनिट मानून जिल्हे साथी नना गेता हो। पूर्ण एक यूनिट मानून जिल्हे साथी नना गेता हो। पूर्ण एक यूनिट मानून जिल्हे साथी नना गेता हो। तो अजुन लागू आए, तीस एप्रिल परें शाड़ा कॉलेज बंद रहा नार, मात्रया दर्मियान दहावी, बारवी, क्योंगा MPSC ची परिक्षा साथी जे परिक्षार्थी, विद्यार्थी, सम्मिलित होना रहा है, क्यांची सोई ची काड़ जी आमिगेना रहा है। अज बोल रहा है, हम लोग यार एक्सपेक्टिंग की पांच से जादा लोग, अनावश्यक लोग जबी कठे होते हैं, तो संसरक चांसे बढ़ते हैं, हमारा हीतु सिर्फ और सिर्फ इतना घर पे रही है, सुरक्षित रही है। अज बोल रहा है, तो सुरक्षित रहा है, तो अज बोल रहा है, तो आप अगर वेक्सिनेशन की स्पीड है, वो लोकल फैक्टर्स रिसाइड करते हैं, गोवर्मेंट ऑफ इंडिया का क्लियर कट यह कहना, कि आप अगर वेक्सिनेशन की स्पीड बढ़ाते हैं, तो हम आपको वेक्सिनेशन की स्पीड कराके देंगे। तो subsequently यह 45 की जो मर्यादा है, वो 30 पे आएगी, 30 की मर्यादा 25 पे आएगी, 25 की मर्यादा 18 पे आएगी, वी आर एक्स्पेक्टिंग कि हमारी स्पीड, हमारे परफॉर्मेंस को देखके अगले 100 दिनों में यह मर्यादाएं शितिल होंगी। जो मिशन 100 days है, वो हमारा खुद का मिशन है, जिसमें हम यह मान के चल रहे हैं कि subsequently, eventually, हमें 18 साल के उपर का हर जो नागरिक है, जो अभी तक हुए रिसर्च के हिसाब से 18 साल के उपर का हर नागरिक को वैक्सिनेशन दिया जा सकता है। हमारे उमीद यह है कि अगले 100 दिनों में इन दोनों फैक्टर्स के बेसिस पे हमारी स्पीड और गवर्मेंट ऑफ इंडिया के मिलने वाली सप्लाई इन दोनों के बेसिस पे हम कोशिश यह करेंगे कि हर वयस्क नागरिक कम से कम उसको वैक्सिनेशन मिल जाए। और उसके लिए माइक्रो प्लानिंग हमारी टीम्स ने किया हुआ है। हमारे सेंटर्स लगातार बढ़ रहे हैं। पिछले एक हकते में 110 सेंटर्स हम लोगों ने बढ़ाए हैं। पुने मिनिस्पिल कॉर्पोरेशन के लगभग 200 प्लस सेंटर्स का और प्रपोजल भारत सरकार के पास पहुंचा है। जो इसमें इलिजिबिलेटी क्राइटेरिया है वो काफी फ्लेक्सिबल है। अब्रीटिंग डिपेंड्स आन पर्फॉर्मेंस। जब बाकी जगह पे अभी स्पीड आने वाली है उसके बावजूद हम इस स्पीड को हमने मेंटेन किया हुआ है। तो हम उसके वेसिस पे उमीद कर रहे हैं कि वैक्सिनेशन हम टाइम पे कर बाएंगे। जो ट्रेंड दिखाई दे रहा है पिछले साल से अगर हम कंपेर करते हैं तो ऐसा दिखता है कि यह जो वेव है। इसके लिए कोई मेरे पास साइंटिफिक एविदेंस नहीं है बट जो एक्सपीरेंस लास्ट येर का वो दिखाई दिखाई दिरा चार से पांच वीक तक अभी यह ट्रेंड रहेगा। मतलब अभी जो कोईट का सीन है उसके बाद भी होप वी एक्सपेक्ट कि वो स्लोली नीचे होना शुरू होगा दो तीन महीने हमें लीन पीरियड मिलेंगे। तो यदि ये एक महीना प्लस दो तीन महीने का लीन पीरियड इसको हम क्लब करते हैं तो इस दौरान हमारा नियोजन ये है कि इस समय का सदुपयोग करके हम जादा से जादा लोगों को वैक्सिनेट कर दें जिससे कि God forbid अगर third wave आए भी तो उसकी तीवरता इतनी जादा ना नहीं दे सकते हैं उनको अधी जो policy है वो बहुत simple है कि 45 साल से उपर मैं आगे का नियोजन आपको बता रहा हूं कि हमारा नियोजन है कि eventually हम हर वयस्क वैक्ति को देना चाहेंगे अभी जो भारत सरकार की policy है वो यह है कि 45 साल से उपर के हर वैक्ति को देना है 45 साल से उपर के भी लोग हमाई पास कमने 28 लाख लोग है जिने हमें ये vaccination देना है अगर हम रोज एक लाख भी दे पाए तो हम 28 लाख लोगों को vaccination तीस दिन में दे पाएंगे मैं जरूर बताता हूं मैं मुझे जो बसेज हैं वो भी इस तोरहां completely बंद रहेंगी और जो industries और companies के लोग हैं उनको हम ये सिफारिश करेंगे कि वो अपने स्टाफ के लिए के यातायाद के लिए सुचारू विवस्था वो स्वतंतर रूप से करके रखें इसके अलावा जो पुरानी सुचनाई थी अर्थात जिम है, स्विमिंग पूल है, क्लब है, प्राइवेट सेसाइटीज में ये बंद रखने की वो सुचनाई अभी भी लागू हैं जो शाम को 6 बजे से सुबद 6 बजे ये बारा घंटे के लिए आई भवानी जा गजर भंजे